आपने देखा ये क्रिकेट में क्या हुआ? आपने हमारी विनिंग देखी, हमारे मेंबर्स की बड़ी बड़ी विनिंग आज देखी। सबसे बड़ी विनिंग आज हमारी हुई है पाकिस्तान और जिम्बाब्वे वाले मैच में। हमने इन्वेस्टमेंट नहीं किया था इस मैच में, लेकिन हमारे मेंबर्स ने इसमें भी बड़ी विनिंग की है। मैं आपको बताता हूँ कि फैंटेसी गेम में जीतना हर किसी के बस की बात नहीं है। कुछ लोग अपना टाइम वेस्ट करते हैं वीडियोज वगैरह को देखने में, किसी के भी Telegram Channel को ज्वाइन करके वो उसी में पड़े रहेंगे, जो भी फालतू की इन्फॉर्मेशन आएगी उसको आप लोग सुनते रहते हैं। ज़्यादातर लोगों को मैंने देखा है। आपको केवल और केवल फैंटेसी गेम में बड़ा विन करने के लिए खुद से एनालिसिस करना है, आपको जीतने से कोई नहीं रोक सकता है। हमने जो आज टीम बनाई थी वो पहले मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे स्क्रीन पे आपको हमारा Telegram Channel दिख रहा है, ये हमारे प्राइम मेंबर हैं। यहाँ पे देख सकते हो हमने चार पच्चीस पे इनको टीम दी थी। हरीस रऊफ़ कैप्टन थे हमारे, मोहम्मद वसीम हमारे वाइस कैप्टन थे। ज़्यादातर लोगों ने कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया हुआ था मोहम्मद रिजवान को, एंड यहाँ पे वाइस कैप्टन कुछ लोगों ने अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग बनाया था, जैसा कि मेंबर्स ने बताया और जैसा कि हम लोग को पता भी था कि इस तरीके से ही चीज़ें होंगी। कुछ लोगों ने बाबर आजम को बनाया था, कुछ ने यहाँ पे बॉलर्स में किसी ने शाहीन शाह अफरीदी को बनाया था, किसी ने हरीस रऊफ़ को वाइस कैप्टन बनाया था, किसी ने नसीम शाह को बनाया था, कुछ लोगों ने शादाब खान को अपनी टीम में नहीं लिया था, मोहम्मद नवाज़ को लिया था, बट आज मोहम्मद नवाज़ को अपनी टीम में लेना ही नहीं था। ये सभी चीज़ें पॉसिबल हो पाती हैं जो हमारा आठ साल का एक्सपीरियंस है उससे पॉसिबल हो पाती हैं। ये तो एक मैच की विनिंग हुई, ये तो सबसे बड़ी विनिंग हमारी आज की है। इसके पहले हमने जो दो मैच कवर किए उसमें भी क्लीन स्वीप हुआ हमारा। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने तेरह कॉन्टेस्ट सत्ताईस और सत्ताईस वाले ज्वाइन किए थे। ये जो मैच था इंडिया और नीदरलैंड के बीच में था। यहाँ पे आप देखोगे ये हमारे स्क्रीनशॉट्स हैं, दो तीन स्क्रीनशॉट हमने यहाँ पे शेयर किए हैं, एक में क्लैश हो गया था। मेंबर्स की विनिंग अगर आप इसमें देखोगे एक हज़ार लगा करके इन्होंने छत्तीस सौ विन किया। स्मॉल इन्वेस्टर को भी हम चांस देते हैं, मौका देते हैं। इन्होंने छः हज़ार लगा करके नौ हज़ार विन किया, इन्होंने अट्ठारह हज़ार लगा करके चालीस हज़ार विन किया, बाईस हज़ार का प्रॉफिट हुआ। इन्होंने पंद्रह हज़ार लगा करके चालीस हज़ार विन किया, पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट हुआ। इन्होंने छः हज़ार लगा करके सोलह हज़ार विन किया, इन्होंने पाँच हज़ार लगा करके बारह हज़ार विन किया, छः हज़ार का प्रॉफिट हुआ। इन्होंने एक लीग ज्वाइन की, छः हज़ार का प्रॉफिट हुआ। तीन आठ सौ पचास लगा करके दस हज़ार विन किया, इन्होंने चार हज़ार लगा करके बारह हज़ार विन किया, इन्होंने पाँच हज़ार लगा करके सोलह हज़ार विन किया, इन्होंने छः हज़ार लगा करके चौदह हज़ार विन किया। इसी तरीके से और भी हमारे करीब चौदह हज़ार के आसपास पेड मेंबर्स हैं और प्राइम मेंबर्स मिला करके। इंडिया और पाकिस्तान वाले, इंडिया और नीदरलैंड वाले मैच में आपने देखा विनिंग हमारी। ये वाला जो पाकिस्तान और जिम्बाब्वे का मैच था, एक रन से पाकिस्तान ने हार गई। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो जिम्बाब्वे की टीम ने मात्र 131 रन का टारगेट रखा था, पाकिस्तान इसको विन नहीं कर पाई। मैं आपको बता दूं कि सेम ये चीज़ हुई थी, आपने लास्ट ईयर याद होगा, इंडिया पाकिस्तान से हारी, उसके बाद इंडिया न्यूजीलैंड से भी हारी।
जो इंडिया पाकिस्तान के मैच में हार के बाद जो प्रेशर बनता है, वो प्रेशर आज पाकिस्तान की टीम में दिखा। बॉलिंग तो इन्होंने काफ़ी शानदार की, लेकिन फिर भी कुछ बैट्समैन को इन्होंने रन बनाने का मौका दिया। टॉप ऑर्डर के बैट्समैन ने स्टार्ट अच्छा दिया, पावर प्ले अच्छा खेला एंड उसके बाद नीचे से आकर के यहाँ पे कुछ प्लेयर ने यहाँ पे अच्छा परफॉर्मेंस किया, लेकिन फिर भी काफ़ी कम रन पर रोक दिया था, आसानी से विन कर लेना चाहिए था। लास्ट ईयर की मैं आपको कहानी दिखाता हूँ क्या हुआ था लास्ट ईयर। यहाँ पे आप देखोगे टॉप टू की टीम्स क्वालिफाई करती है। पाकिस्तान ने पाँच मैच खेले थे, पाँचों मैच जीत करके ग्रुप टू में से इन्होंने क्वालिफाई किया था लास्ट ईयर। यहाँ पे न्यूजीलैंड की टीम ने पाँच में से चार मैच जीते थे और इसने क्वालिफाई किया था। ये दो टीम्स क्वालिफाई की थी। पाकिस्तान का मुकाबला हुआ ऑस्ट्रेलिया से, ऑस्ट्रेलिया लगभग हारा हुआ मुकाबला जीत गई थी। मैथ्यू वेड ने तीन छक्के मार दिए थे शाहीन शाह अफरीदी को और सेमीफाइनल में बाहर हो गई थी पाकिस्तान की टीम। फिर न्यूजीलैंड की टीम का जो मुकाबला हुआ था इंग्लैंड से, न्यूजीलैंड की टीम ने जीता, फाइनल में गई एंड अल्टीमेटली ऑस्ट्रेलिया की टीम ने मैच को जीता था। यहाँ पे सामने आपको दिख रहा है न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में दुबई में फाइनल मैच हुआ था और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया ने आठ विकेट से मैच को जीत लिया था। यहाँ पे पाकिस्तान का पत्ता कट गया था। अब यहाँ पे इंडिया वाले मैच पे आपको ध्यान देना है, सेम यही कहानी रिपीट हुई। यहाँ पे आप देखोगे इंडिया का जो मुकाबला यहाँ पे हुआ था ये वाला, यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ पे आपने देखा इंडिया और पाकिस्तान का मुकाबला हुआ। यहाँ पे दस विकेट से पाकिस्तान ने इंडिया को हरा दिया। अब इसका प्रेशर इतना ज़्यादा इंडिया के ऊपर आया कि कितनी बुरी तरीके से इंडिया की टीम न्यूजीलैंड से हारी। न्यूजीलैंड मजबूत टीम है, हरा सकती है इंडिया को, लेकिन यहाँ पे इंडिया किस तरीके से हारी। 110 रन मात्र इंडिया ने बनाया था पहले बैटिंग करते हुए। 14.3 बॉल में इन्होंने मैच को जीत लिया था। इंडिया यहीं से बाहर हो गई थी। फिर बाकी लोगों के रिजल्ट पे डिपेंड कर रहा था कि अफ़गानिस्तान की टीम पाकिस्तान को हरा दे या अफ़गानिस्तान की टीम न्यूजीलैंड को हरा दे, कुछ इस तरीके का सिनेरियो था। लेकिन अब इंडिया की टीम पूरी तरीके से सेफ़ है इस वर्ल्ड कप में। और इस वर्ल्ड कप में क्या हुआ, इंडिया ने पाकिस्तान को हराया। इंडिया ने इस वर्ल्ड कप में पाकिस्तान को हराया, पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर आ गया और पाकिस्तान की टीम इतनी कमज़ोर जिम्बाब्वे की टीम से भी 131 का भी टारगेट पाकिस्तान की टीम चेस नहीं कर पाई। तो ये चीज़ें हमेशा लाइफ में भी रिपीट होती है, आपको ये बात याद रखना होगा। ये चीज़ मैं क्यों आपको दिखा रहा हूँ, इसके दिखाने के पीछे कुछ वजह है, वो मैं अब आपको बताता हूँ। आप फैंटेसी गेम खेलते हो, Dream11 खेलते हो, चाहे कोई भी फैंटेसी ऐप खेलते हो, ठीक है। आपने किसी मैच को विन किया, उसके बाद आपको बड़ा लॉस हुआ फैंटेसी गेम में, विन हुआ फिर बड़ा लॉस हुआ। लेकिन मैं आपको बता दूँ ये जो विनिंग है ये आपकी परमानेंट नहीं है फैंटेसी गेम में, और ये जो लॉस है वो भी परमानेंट नहीं है। जैसे कि आपने देखा लास्ट ईयर पाकिस्तान की टीम जिस पोजीशन पे थी, कोई देख के ये कह ही नहीं सकता था कि इस साल पाकिस्तान की टीम इतनी बुरी तरीके से परफॉर्मेंस करेगी वर्ल्ड कप में, जैसा कि ये पहले भी अच्छा करती आई है वर्ल्ड कप के बाद भी। लेकिन इस साल पूरी तरीके से कहानी बदल चुकी है। सेम आपके साथ फैंटेसी गेम में भी है। आप जब विन करते हो तो आपको लगता है ऐसा कि अब हमारे आसपास कोई भी नहीं है। किसी भी आप फैंटेसी प्लेयर को देखोगे या किसी से भी की भी आप वीडियो देख रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, आपको लगता है कि आपसे बढ़िया टीम बनाने वाला कोई भी नहीं है। जब आप जीतते हो उस समय ओवर एक्साइटेड आप हो जाते हो। लेकिन जब आपको लॉस होता है तो आपको ये फील होने लगता है कि हमसे ख़राब टीम बनाने वाला कोई भी नहीं है, या आप बिल्कुल भी विन ही नहीं कर सकते, अपने लॉसेज को रिकवर ही नहीं कर सकते। तो ये दोनों ही एक सिक्के के दो पहलू हैं। फैंटेसी गेम का ये पार्ट एंड पार्सल है। आपको विन होगा तो आपको लॉस भी होगा, आपको लॉस होगा तो आपको विनिंग भी होगी। लेकिन आपके हाथ में क्या है? आपके हाथ में है सही मैच का सिलेक्शन। सिलेक्शन आपका सही मैच का होना चाहिए, प्लस आपको किस मैच में कितना इन्वेस्टमेंट करना है ये भी कैलकुलेशन आपको आना चाहिए। लोग ये दो गलतियाँ करते हैं। सबसे पहली चीज़ तो गलत मैच में इन्वेस्टमेंट करके सारा पैसा हार जाते हैं। अगर उन्होंने गलत मैच में इन्वेस्टमेंट किया है तो इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर दिया है कि बाकी उनको रिकवर करने के लिए पैसा ही नहीं बचा है। तीसरी चीज़, बहुत से लोग लोन लेकर के फैंटेसी गेम खेलते हैं। अगर उनको लॉस हो गया तो वो लोन ले लेते हैं कि अपने पुराने लॉसेज को रिकवर करेंगे, पहले से तो लॉस था ही, लोन भी आपका लॉस में शामिल हो जाता है। फिर आपके पास कोई भी रास्ता नहीं बचता है और आप डिप्रेस हो जाते हो। कुछ लोग सुसाइड कर लेते हैं, कुछ लोग कुछ भी लाइफ में नहीं कर पाते हैं, उनकी लाइफ ख़त्म हो जाती है वहीं पे। लेकिन आपको एक बात याद रखनी होगी, हम लोग फैंटेसी गेम में आठ साल से हैं, हमको पता है कि किस मैच में कितना इन्वेस्टमेंट करना है, हमको पता है कि हमारे मेंबर्स को कौन सी टीम देनी है, किस मैच में कितना इन्वेस्टमेंट करवाना है। ये सबसे इम्पॉर्टेंट होता है। आज आपने देखा कि Dream11 में हमने काफ़ी अच्छी विनिंग की, बट हम Dream11 में इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं। हम जनरली इन्वेस्टमेंट करते हैं MyTeam11 में। डिपेंड करता है किस तरीके का मैच है। टी टेन मैच है तो हम लोग Dream11 में ही करते हैं। बाकी के मैचेस जो होते हैं हम लोग MyTeam11 में ही इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करते हैं। लेकिन जब टाइम की कमी रहती है तो हम लोग Dream11 में ही दो, तीन, चार लीग, दस लीग, ग्यारह लीग हम लोग इन्वेस्टमेंट करके छोड़ देते हैं। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ याद रखनी है कि अगर हमारे पास आठ साल का एक्सपीरियंस है तो हम लोगों को ये पता होगा कि किस मैच में हमको प्रॉफिट ज़्यादा हो सकता है। प्लस जो डोमेस्टिक टी ट्वेंटी है उसमें हम लोग न्यूज़ के बेसिस पे काम करते हैं, लाखों रुपए उसके लिए पेमेंट किए जाते हैं, तब जा कर के हम विन करते हैं। जैसे अगर मैं टीम के कॉम्बिनेशन की बात करूं, यहाँ पे आप देखोगे हमारी टीम में हरीस रऊफ़ कैप्टन थे, बहुत सारे लोगों ने बनाया भी होगा क्योंकि हरीस रऊफ़ बहुत अच्छे बॉलिंग इंडिया के अगेंस्ट भी किया था इन्होंने। एंड वाइस कैप्टन उन्होंने मोहम्मद वसीम जूनियर को बनाया था, जिसको कि कम लोगों ने लिया भी था।
आपने सोचा भी नहीं होगा कि इसको वाइस कैप्टन या कैप्टन बनाना है, बट आपको उसके पहले की सीरीज पे जा कर के देखना होता है कि मोहम्मद वसीम जूनियर ने जो लास्ट के मैचेस खेले थे उसमें इनका क्या परफॉर्मेंस रहा था। आपको पता होगा ये डेथ ओवर में बॉलिंग करते हैं और विकेट टेकिंग बॉलर हैं, काफ़ी विकेट्स लेते हैं। तो इनमें से सबसे बेस्ट वाइस कैप्टन की चॉइस थी वो मोहम्मद वसीम ही थे, या तो मोहम्मद रिजवान को बनाया जाता। इंटरनेशनल मैच में हमको कोई भी न्यूज़ नहीं आती है, हम लोग अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे टीम बनाते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, अब आप यही टीम या पॉइंट मैच कराओगे Dream11 में, वहाँ अलग आपको दिखेगा, बिकॉज हमने इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं किया है। ये टीम हमने स्क्रीनशॉट लेकर के मेंबर्स को भेजी और जो हम मैच के चार पाँच घंटे पहले एक टीम बना करके तैयार करते हैं, एक डेमो टीम देखने के लिए तैयार करते हैं कि इसमें कैसा कॉम्बिनेशन बन रहा है, इस ये प्लेइंग 11 दोनों टीम की हो सकती है, तो इसके अकॉर्डिंग ये मैच हमारे लिए इन्वेस्टमेंट करने के लिए बेटर होगा कि नहीं होगा। उस टीम को हम वैसे ही छोड़ देते हैं। कुछ लोगों को लगता होगा कि वो जो Dream11 में हमारा पॉइंट है, कुछ लोगों के मैसेज भी आते हैं कि आपका पॉइंट ये है, हमारा आपसे कहीं ज़्यादा पॉइंट है। तो पॉइंट का आप क्या करोगे, असलियत तो आपको पता ही नहीं है। जिनके पास माइंड होता है, जो इस चीज़ को सोच समझ सकते हैं, उनको ये बातें पता समझ में आती है, जिनको नहीं समझ सकते हैं वो नहीं समझ पाएंगे कभी भी। तो ये बातें आपको समझनी पड़ेंगी कि जब हमने Dream11 में इन्वेस्टमेंट नहीं किया तो हमने जस्ट एडिट मोड में टीम रख के उसका प्रीव्यू ले करके स्क्रीनशॉट लिया, मेंबर को भेजा, वहाँ पे कहानी ख़त्म। उसके बाद हम उसको सेव कई बार करते हैं, कई बार नहीं भी सेव कर पाते हैं टीम को, उसको प्रीव्यू में ही डेडलाइन ख़त्म हो जाती है, तो सेव करना तो दूर की बात है। इस वर्ल्ड कप की अगर मैं बात करूँ तो हमने लास्ट ईयर करीब दो करोड़ रुपए विन किए थे वर्ल्ड कप से। इस साल हमने अभी तक वर्ल्ड कप तो अभी बहुत सारे मैचेज हैं, हमने एक करोड़ से ऊपर वर्ल्ड कप में अभी तक विन कर लिए हैं और ये अभी तक आगे बढ़ती जाएगी विनिंग, और बहुत बड़ी विनिंग हमने की है। इसमें से ज़्यादातर विनिंग हमारी MyTeam11 में हुई है। जो हमारे मेंबर्स हैं उनको ये बात पता है। और MyTeam11 की अगर मैं बात करूँ, पहले हम लोग लाइव विनिंग प्रूफ इसका शेयर करते थे, बट हम लोग MyTeam11 हो या Dream11 हो, ज़्यादा हम लोग लाइव विनिंग प्रूफ शेयर नहीं करते हैं, बिकॉज जो हमारा पुराना एक चैनल है वो डिलीट हो चुका है, जिसमें कि डेढ़ लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर थे। एंड हम नहीं चाहते कि लाइव विनिंग प्रूफ वगैरह दिखाने की वजह से हमारा फिर से चैनल डिलीट हो, और डिलीट हो भी जाता है तो हमको उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हमको अगर टाइम होगा, अगर हमको जेन्युइन लगेगा तो हम शेयर भी करेंगे। लेकिन कई बार होता है कि हमने अगर बड़ी विनिंग आपको दिखाई तो आप मिसगाइड होते हो एंड उसके बाद आप हमारी तरफ बड़ा इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करते हो। टी टेन में हमने बहुत बड़ी बड़ी विनिंग की, लेकिन टी टेन के लिए हमने जनरली वीडियोज नहीं बनाए। कई बार हमने बनाए छोटे-छोटे वीडियो आपको गाइड करने के लिए, लेकिन टी टेन में हमने आपको हमेशा बोला है कि आपको लो इन्वेस्टमेंट करना है। तो हम लोग उन चीज़ों को शेयर कभी भी नहीं करते हैं जिससे कि जो हमारे यूट्यूब पे जो सब्सक्राइबर्स हैं या टेलीग्राम पे यूजर्स हैं वो मिसगाइड हों, उनके मन में लालच आए और ज़रूरत से ज़्यादा वो मैच में इन्वेस्टमेंट करें। ऐसा हम कभी भी नहीं चाहेंगे और ऐसा कभी भी नहीं होने देंगे। ऐसी चीज़ों को हम शेयर नहीं करते, इसीलिए हम लोग किसी भी एप्लीकेशन का प्रमोशन नहीं करते हैं, आपको लालच में नहीं रखते हैं कि आप इस एप्लीकेशन में पैसे ऐड करो। पैसे आप डिपॉजिट करोगे हमको कमीशन मिलेगा, हमको बैठे बैठे पचास हज़ार, साठ हज़ार, एक लाख डेली की इनकम होगी। लेकिन उस इनकम को हम करके क्या करेंगे, हम ऑलरेडी काफ़ी कमा रहे हैं। और फैंटेसी गेम की जहाँ तक बात करें, ये तो हमारा केवल विनिंग का दस परसेंट है, छः परसेंट आप कह सकते हो, छः से दस के बीच में। बाकी चीज़ें तो और भी हैं हमारी। मैं पेशे से चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, तो मेरे को इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। और एक दिन इंडिया में ऐसा आने भी वाला है कुछ ही समय में कि फैंटेसी गेम यहाँ पे बैन भी हो जाएगा जल्दी ही। इसलिए आप लोगों को हमेशा मैं ये सजेस्ट करता हूँ और रिकमेंड करता हूँ कि फैंटेसी गेम के भरोसे पे अगर आप जी रहे हो तो आपको अपनी लाइफ को चेंज करना पड़ेगा आज से और अभी से। फैंटेसी गेम केवल आपकी लाइफ में नहीं होना चाहिए। आप अपने करियर का अगर इम्पोर्टेंट टाइम बेकार कर रहे हो फैंटेसी गेम में, लॉस की वजह से डिप्रेशन में हो, स्टूडेंट हो, पढ़ाई नहीं कर पा रहे हो, फेल हो रहे हो, कम मार्क्स आ रहे हैं, अभी से इम्प्रूव करिए, फैंटेसी गेम खेलना छोड़ दीजिए। ये सभी के बस की बात नहीं है। बहुत सारे लोग केवल अपना टाइम वेस्ट करते हैं दूसरों को क्रिटिसाइज करने में, इररेलेवेंट की के कमेंट्स करने में और इर इररेलेवेंट की बातें करने में। तो आपको इन सब चीज़ों पे ध्यान नहीं देना है। इसीलिए मैं कहता हूँ स्टूडेंट्स के लिए फैंटेसी गेम नहीं बना है, केवल और केवल जो फैंटेसी गेम बना है बिजनेस करने वाले लोगों के लिए बना है, जो कि ऑलरेडी अपने लाइफ में सेटल्ड है। ऐसे लोग जो फैंटेसी गेम खेल रहे हैं जो कि लाइफ में बाकी कुछ उन्होंने अचीव नहीं किया है, तो उनके लिए भी खेलना गलत है, क्योंकि वो जिस दिन बंद होगा फैंटेसी गेम उनकी लाइफ ख़त्म हो जाएगी। दो मिनट में आप सभी का लूँगा पेड मेंबरशिप के बारे में कुछ बातें आपसे करनी है। हमारा जो Whatsapp नंबर है केवल इतना ही है, यही है, सेम नंबर है nine one four zero two double three four seven four. इसके अलावा और कोई भी हमारा Whatsapp या कॉलिंग नंबर नहीं है। तो आपको एक चीज़ मैं बता दूँ कि जो पेड मेंबरशिप है उसका चार्ज हमारा सबसे ज़्यादा है मार्केट में। ज़्यादा प्राइस रखने का ये मतलब नहीं है कि हमसे ज़्यादा लोग मेंबरशिप लेंगे। आप अगर कम चार्ज रखोगे, पाँच सौ रखोगे, हज़ार रखोगे, दस पाँच हज़ार रखोगे, छः हज़ार रखोगे, तो बहुत सारे लोग आपसे जुड़ेंगे। लेकिन हमारा चार्ज इससे कहीं ज़्यादा है। तो मेरे को पता है कि ज़्यादा चार्ज रखने पे ज़्यादा लोग नहीं जुड़ पाएंगे, ज़्यादा लोग अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। केवल वही लोग हमसे जुड़ेंगे जिनका बजट ज़्यादा है, जो बड़े इन्वेस्टर हैं। हमारे पास बहुत सारे ऐसे भी इन्वेस्टर हैं जो कि एक एक मैच में दस से पंद्रह लाख, बीस लाख भी इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो हम ऐसे ही लोगों को अपने साथ जोड़ना चाहते हैं, क्योंकि जो स्मॉल इन्वेस्टर होते हैं उनको बातें कई बार समझ में नहीं आती है, या तो वो ज़्यादातर स्टूडेंट होते हैं, कम एज के होते हैं, सोलह से लेकर के या सत्रह से लेकर के चौबीस साल, पच्चीस साल की एज के होते हैं। तो वो अपनी यंग एज में होते हैं, उनको कुछ भी समझाना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है, क्योंकि अभी-अभी उन्होंने इस तरीके के बिजनेस में कदम रखा है, स्टूडेंट लाइफ है, और उस समय जो वो सोचते हैं उनको लगता है वही सही है। तो हम लोग इसलिए ऐसे लोगों को अपने साथ जोड़ना नहीं चाहते हैं। हम तो ये कहते हैं कि इस एज ग्रुप के लोगों को फैंटेसी गेम नहीं खेलना चाहिए। अगर आप स्टूडेंट हो, अगर आप जॉब कर रहे हो, पूरी तरीके से सेटल्ड हो, बिजनेस आपका है, फैमिली बिजनेस है, तो आप कर सकते हो, लेकिन फिर भी लिमिट में करो। जैसे मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे आप डायरेक्टली यूट्यूब पे सर्च करोगे saga flashback live winning proof, तो आपको हमारा एक मैच में अठारह लाख की विनिंग भी दिखाई देगी, तीन लाख वाली विनिंग भी दिखाई देगी, और भी आप देखोगे तो बहुत सारी दो लाख नब्बे हज़ार, और भी पहले हम लोग बहुत ज़्यादा ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करते थे। तो पहले हम लोग मैचेज कम हुआ करते थे, तो एक मैच में हम लोग पाँच लाख, छः लाख, दस लाख ऐसे इन्वेस्टमेंट करते थे, तो हम लोग की विनिंग भी बड़ी होती है। लेकिन अब ज़रूरत नहीं है। जैसे एक कुछ लोगों का मैसेज आया था कि सर अब आप पहले जितनी इन्वेस्टमेंट नहीं करते हो, तो ज़रूरत नहीं है ना। पहले जितने मैचेज होते थे उससे कहीं ज़्यादा मैचेज होते हैं, एक दिन में चार चार पाँच पाँच मैचेज हो रहे हैं। कोविड के टाइम में हमने बहुत बड़ी बड़ी विनिंग की, आपने देखी भी होगी। फॉर एग्जांपल एक विनिंग आपको यहाँ पे दिख रही है आईपीएल में, राजस्थान रॉयल्स और आरसीबी का मैच था, इसमें हमने सोलह लाख तीस हज़ार विन किया था। मैं आपको इसकी एक झलक दिखाता हूँ।
बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने।
यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख रहे हो, ये हमारी विनिंग है, ये भी हमारी हुई अठारह लाख की भी विनिंग एक मैच में हुई है। लेकिन अब हम लोग को ज़रूरत नहीं है उतना इन्वेस्टमेंट करने की। हम चाहें तो एक मैच में दस करोड़ भी कर सकते हैं, तीन करोड़ भी कर सकते हैं, दो करोड़ भी कर सकते हैं, दस लाख भी कर सकते हैं, बीस लाख भी कर सकते हैं। फाइनेंशियली हम लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हम लोग हमेशा लिमिट में चलते हैं। हम लोग डेली प्रॉफिट ही कमाते हैं। आप जब ये चीज़ ठान लोगे कि हमको कभी लॉस में रहना ही नहीं है, तो आपको कोई भी लॉस नहीं करवा सकता। आपको डेली प्रॉफिट में ही रहना है, लेकिन आप संतुष्ट नहीं होते हो। अगर आपको दस रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, पचास का हो रहा है, सौ का हो रहा है, पाँच सौ का हो रहा है, आप उससे सेटिस्फाई नहीं होगे। आप ऐसे लोगों को फॉलो कर रहे होगे सोशल मीडिया पे जो कि एक मैच में पच्चीस लाख लगा रहा है, चालीस लाख लगा रहा है। तो ऐसे लोगों के साथ क्या होता है, वो पच्चीस लाख लगा करके मान लो कि पचास लाख, साठ लाख, सत्तर लाख विन कर गया, लेकिन जब लॉस होगा चार पाँच छः मैच में लगातार, तो उससे कहीं ज़्यादा उसका जा भी तो रहा है। अल्टीमेटली वो उसको उतना ही प्रॉफिट या उतना ही लॉस हो रहा है जो कि कम इन्वेस्टमेंट करके आपको हो रहा है। ये बात आपको याद रखनी है हमेशा। अगर आपको लाइफ में खुश रहना है तो आपको हमेशा छोटा इन्वेस्टमेंट करना है, लिमिट में करना है। इसीलिए हम लोगों ने अब जो मेंबरशिप हम देते हैं, हर मेंबर से हम बोलते हैं कि आप हमको अपना टोटल बजट बताओ, हम आपको बताएंगे कितना इन्वेस्टमेंट करना है, कौन सी लीग आपको ज्वाइन करनी है। ये हम अपने मेंबर्स को बताते हैं, तब जाकर वो वो मेंबर्स अच्छा खासा विन करते हैं। पहले हम लोग ये सुविधा नहीं देते थे, बस मेंबर्स को परसेंटेज बता देते रहे या केवल हाई लो और एवरेज इन्वेस्टमेंट बता देते रहे, जैकपॉट बता देते थे, तो मेंबर्स गलत डिसीजन लेने लगे। तो ऐसा अब हम नहीं करते हैं, अब हम उनको बताते हैं, हमसे डिस्कस करते हैं हर मैच के पहले मेंबर्स। इसलिए अब विनिंग परसेंटेज और हमारे मेंबर्स का बढ़ता जा रहा है। इसीलिए अभी हमने दिवाली के समय सौ मेंबर को प्राइम मेंबरशिप में ऐड किया है। प्राइम मेंबर्स का मतलब वो मेंबर जो हमारे हर एक रूल्स को फॉलो करते हैं और तीन साल चार साल से लगातार हमसे मेंबरशिप ले रहे हैं।
बहुत सारे ऐसे भी लोग होते हैं जो मेंबरशिप लेने के पहले सौ बार सोचते हैं कि इतना ज़्यादा चार्ज हम देंगे, उससे अच्छा हम उसको इन्वेस्टमेंट क्यों ना कर दें। तो उसमें क्या होता है, उनका वो अमाउंट भी चला जाता है, लाखों के नुकसान में आ जाते हैं कम पैसे के चक्कर में, कम पैसे का पैकेज लेने के चक्कर में या उस पैसे को बचाने के चक्कर में। लेकिन हमारे ज़्यादातर जो प्राइम मेंबर्स हैं वो कभी भी हमसे डिस्काउंट के लिए नहीं बोलते हैं। वो जो फ्यूचर में आने वाली जो लीग है, जैसे कि अभी बिग बैश लीग मेंस है, हमने अभी अनाउंस नहीं किया है, लेकिन हमारे करीब चार हज़ार से ज़्यादा मेंबर्स ने उसका पैकेज पहले से ही ले लिया है। तो हमने उनको अलग ग्रुप में अभी से रखा हुआ है, अब उनको प्रेफरेंस दिया जाएगा हर एक चीज़ में, बिकॉज उनको पता है कि फैंटेसी गेम में विन करना है, Saga Flashback के अलावा उनको कोई भी विन नहीं करवा सकता है। तो ये बात आपको याद रखनी है, आपको तभी फैंटेसी गेम खेलना है अगर आप सेटल्ड हो, आपका खुद का बिजनेस है, फाइनेंशियली फ्री हो, तभी खेलना है। स्टूडेंट हो, सत्रह से चौबीस साल की एज के बीच में हो और अभी आप पढ़ाई कर रहे हो, कोई आपकी इनकम का ठिकाना नहीं है, तो आपको फैंटेसी गेम नहीं खेलना है। ये सारी चीज़ें आपको फॉलो करनी है। आई होप इस वीडियो से काफ़ी आपको हेल्प मिली होगी। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका host Ankur is signing out. Bye bye.